हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा आठ का भूगोल पढ़ेंगे, जिसे हम लोग इंग्लिश में जियोग्राफी कहते हैं। आज हम लोग पाठ पाँच पढ़ेंगे, जो हमारे पाठ का नाम है उद्योग-धंधे। इससे हम लोग अभ्यास प्रश्न कुछ करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। हमारा क नंबर प्रश्न है, भारी एवं लघु उद्योग में क्या अंतर है? तो आज हम लोग इसके, इसको देखेंगे कि भारी और लघु में क्या अंतर है। तो पहले हम लोग भारी को देखेंगे, फिर लघु को। तो चलिए भारी को देखते हैं। उत्तर है, भारी या बृहद उद्योग बड़े पैमाने पर स्थापित किए जाते हैं, जिनके लिए अधिक पूंजी, कच्चा माल, श्रम शक्ति, भूमि, मशीन एवं शक्ति के साधनों की आवश्यकता होती है तथा अधिक मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन होता है, जैसे लोहा, इस्पात, सीमेंट, दवाएं, रासायनिक खादें, वस्त्र उद्योग, वायुयान, जलयान, मोटर गाड़ी, रेल के इंजन व डिब्बे आदि। ठीक है, तो चलिए इसमें और देखते हैं आगे क्या है। ये उद्योग सरकारी एवं निजी दोनों क्षेत्रों में लगाए जाते हैं। इसके विपरीत यानी कि इसके उल्टा, अब चलिए लघु देखते हैं। लघु उद्योगों में कम पूंजी, श्रम एवं शक्ति के साधन, ठीक है, श्रम एवं शक्ति के साधन तथा छोटी-छोटी मशीनों की आवश्यकता होती है। ये हल्के कच्चे माल का प्रयोग करते हैं तथा हल्के वस्तुओं का निर्माण करते हैं। कई बार ये भारी उद्योगों के उत्पादों के छोटे-छोटे भाग भी बनाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक सामान, पंखे, सिलाई मशीन, साइकिल, जूते, तेल, माचिस, खिलौने आदि लघु उद्योग के कारण हैं। ये उद्योग केवल निजी क्षेत्र में लगाए जाते हैं। तो चलिए ख नंबर प्रश्न देखते हैं। कृषि पर आधारित चार उद्योगों के नाम लिखिए। तो इसके उत्तर हो जाएंगे रेशम उद्योग, चीनी उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग तथा जूट उद्योग। चार हो गए। अब चलिए दोस्तों हम लोग ग नंबर प्रश्न देखते हैं। भारत के तीन सीमेंट उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए। वो तीन सीमेंट राज्य कौन कौन से हैं, चलिए देखते हैं। तो इसका उत्तर है, पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा झारखंड और तीसरा जो है राजस्थान सीमेंट उत्पादक प्रदेश हैं।
यानी कि ये जो तीनों प्रदेश हैं वो सीमेंट उत्पाद करते हैं। चलिए घ नंबर देखते हैं प्रश्न, भारत में वायुयान उद्योग कहाँ कहाँ स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, भारत में वायुयान उद्योग बंगलुरु, कानपुर, लखनऊ, नासिक यानी महाराष्ट्र तथा कोरापुट यानी उड़ीसा में स्थित है। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखते हैं, बंगलुरु को भारत की सिलिकॉन घाटी क्यों कहा जाता है या क्यों कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कर्नाटक की राजधानी बंगलुरु को भारत की सिलिकॉन घाटी कहा जाता है। यानी कि कर्नाटक की राजधानी क्या है? बंगलुरु, ये भी याद रखना है, ठीक है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि भारत में सॉफ्टवेयर की सबसे अधिक कंपनियां बंगलुरु में ही हैं, इसीलिए इसे सिलिकॉन घाटी कहा जाता है। चलिए चौ नंबर देखते हैं प्रश्न, तेल शोधन शालाओं से प्राप्त होने वाले उत्पादनों उत्पादों के नाम लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। खनिज तेल शोधन से गैस, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन यानी मिट्टी का तेल तथा पेट्रोलियम जेली आदि वस्तुएं मिलती हैं। यानी केरोसिन मतलब होता है मिट्टी का तेल, ठीक है। चलिए प्रश्न दूसरा देखते हैं। हमारा प्रश्न दूसरा है, कारण बताइए। यानी जो जो प्रश्न दिए हैं उसके हम लोगों को कारण बताना है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, क नंबर, भारत के लौह इस्पात उद्योग दक्षिण के पठार में स्थित है। यानी इसका उत्तर हो जाएगा, इसका कारण है कि दक्षिण के पठार में कच्चा सामान जैसे कच्चा लोहा, कोयला, चूना, ठीक है, डोलोमाइट, मैगजीन आदि आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, जिससे यहाँ पर माल ढुलाई में कम खर्च होता है। चलिए ख नंबर देखते हैं, इसका भी हम लोग को कारण बताना है कि इसका प्रश्न हो जाएगा, गुजरात और महाराष्ट्र में सूती वस्त्र उद्योग के कारखाने अधिक हैं। तो इसका हम लोगों को कारण बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, गुजरात और महाराष्ट्र में कपास अधिक होता है। यदि सॉरी यही कारण है कि यहाँ सूती वस्त्र उद्योग के कारखाने अधिक हैं। यहाँ मतलब ये क्या कारण है इसका कि यहाँ पे जो है गुजरात और महाराष्ट्र में हम लोगों को अधिक कपास मिलते हैं, इसीलिए यहाँ पे मतलब जो है कारखाना है चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। ग नंबर, इसका भी हम लोग को कारण बताना है। नमक में आयोडीन मिलता मिलाया जाता है। आप लोगों ने सुना ही होगा कि नमक में जो होता है वो आयोडीन इसमें होता है, तो वो क्यों होता है इसका कारण देखते हैं। नमक में आयोडीन मिलाया जाता है क्योंकि आयोडीन घेंघा रोग से बचाव के लिए उपयुक्त है। ठीक है, इसीलिए इसमें आयोडीन मिलाया जाता है, जो हम लोग नमक का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। चलिए घ नंबर देखते हैं। जापान विकसित देश है, इसका क्या कारण है, मतलब हम लोग को कारण बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा जापान एक विकसित देश है क्योंकि वह एक औद्योगिक देश है। वहाँ बड़े-बड़े उद्योग स्थापित हैं। वहाँ कुशल व शिक्षित श्रमिक तथा उच्च एवं आधुनिक तकनीकी के कारण भारी मात्रा में उच्च स्तर की वस्तुओं का उत्पादन होता है। चलिए प्रश्न तीसरा देखते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि ये जो है यहाँ पे हम लोगों का रिक्त स्थान है, इसे हम लोगों को पूरा करना है। तो चलिए इसको देखते हैं। क नंबर है रेल के डिब्बे, यहाँ रिक्त स्थान है, में बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं? तो देखिए चितरंजन, कपूरथला या फिर वाराणसी। यानी कि यहाँ पे जो है क्या बनाए जाते हैं तो कपूरथला। ठीक है, तो चलिए ख नंबर देखते हैं। सीमेंट के लिए रिक्त स्थान है, यहाँ पे कच्चा माल है, क्या है, तांबा है या लौह अयस्क है या फिर चूना पत्थर है। तो इसका यहाँ पे चूना पत्थर भरा जाएगा। ठीक है, चलिए ग नंबर देखते हैं। रांची में यहाँ रिक्त स्थान है, बनाने का कारखाना है। तो क्या बनाने के कारखाना है तो देखते हैं, जलयान या भारी मशीन या तेल शोधन। तो यहाँ पे जो है हम लोगों का यहाँ पे बनाने का क्या कारखाना है तो भारी मशीन। ठीक है, चलिए घ नंबर देखते हैं। कहवा, यहाँ पे रिक्त स्थान है, से प्राप्त किया जाता है। कहाँ से प्राप्त किया जाता है तो तना से या फल से या जड़ से। तो जो कहवा है वो हम लोगों को फल से प्राप्त होता है। चलिए प्रश्न चौथा देखते हैं हम लोगों का, सही जोड़े बनाइए। तो जो अ में दिया है उसको हम लोगों को ब से मिलाना है। तो अ में दिया है जमशेदपुर, तो यह हम लोगों का हो जाएगा लौह इस्पात। ठीक है, और फिर अ में दिया है।
अहमदाबाद, तो इसका हम लोगों का हो जाएगा वस्त्र उद्योग। फिर दिया है रसायन उर्वरक, तो इसका हम लोगों का हो जाएगा सिंदौरी, ठीक है। और फिर दिया है वायुयान, तो इसका हो जाएगा हम लोगों का कानपुर। और तेल शोधन, तो यह जो हम लोगों का हो जाएगा मथुरा में। यानी कि इसको अ से हम लोगों को ब को मिला दिए, सही जोड़े बना दिए। तो दोस्तों आप सभी को यह हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।